मुझा नमस्कार दिश्रिक मित्रों आप दीख रहे हैं दमन्यूज दमन्यूज में आप सभी दर्शोकों का हाल दिक स्वागत हैं समाचोर के सब्रत करने से पहले आई एक पुज़िट आपने आज की सुर्खियों पर पाड़ी नगर जनों के लिए नई पीने की टंकी बनने के बाद भी कृष्णा एजेंसी के कारण विवादों में गिरी है तो जल्द कार्यवाही की जाए सुटी है लोकमा दीर समाहता को एनाई ए अधिकारी की पहचान बता के इमेल करनार आरोपी पुलिस की रफ्त में बलसार में बुलेट टेन और जमिन संपधन विरोध सहीद के मुद्दे उग्रान दुलन करने के मूड में किसान संग अब देखता है समाचार मिस्ता से पार्टी किले पीने के पाने की टंकी पिछले पांच सालों से बनके तयार है लेकिन एजेंसी के कारण विवाद में रहे ते परिसानिया नगर्जनों को भुगरनी पड़ रही है पार्डी नगर्जनों के लिए पीने के पानी की टंकी अंदाजीत नव करोल की लागत से पांच से छे सालों पेले बनके तयार होने के बाद क्रिश्णा एजेंसी के कारण विवादों में किरी है जिसको लेके पुर्य फॉर्स में पस्चीम की और के लोगों तक पानी नहीं आने के करण अनिक मुस्किलियां खड़ी हो रही है पहले लक्षमी उद्यान में तयार की गई तंकी तूट जाने के बाद नई तंकी किले पर बन गई पर एजेंसी ने काम बंद करते तंकी का काम ठब हुआ है दुसरी और पार नदी पर जिवडी सी द्वारा सम पोइंट बना के तयार किया गया है साथ ही मुराजी देशाई ओडिटरियम के पास फिल्टर फ्लान भी तयार हो गया है उसमें अब पंद्रह सो से अट्रह सो मीटर की लाइन डाल के कनेक्शन जोडने का बागी है पहले भी एजेंसी द्वारा बनाई गई टंकी तूट गई थी जिसकी विरूद में एजेंसी के जिम्मेदार व्यक्ति की सामने उस समय शिकायत की गई थी और इस केस के आरोपियों को जैल की हवा खानी पड़ी थी अब केस वापस किचने के लिए सरकार पर दबाव डाल रहे हैं और पाने के लाइन का काम रोक के सरकार को ब्लेक मेर कर रहे हैं जिसके कारण आज 9 करोड का प्रोजेक्ट गर्मी में ऐसे ही पड़ा हुआ है जिसको लेके पाड़ी के नगर्जन परिशानी भुगत रहे हैं तो विधाय कनुबाई देशाई पूरा ध्यान देके प्रोजेक्ट चालू कराए ऐसे नगर्जनों में मांग उठ रहे हैं साथ ही इस बड़ी समस्यक के बारे में दक्षीन जोहन के इंचार्ज केविन मोधी भी इस बारे में गंभीता दिखाई वो जरूरी बन रहा है अन्दाजी चौ वरस थाई यहा टाकी तूटी बड़ी आ बारे में अज़ेत्य आजनसी पर केस करवार माविया सरकारतर अरप्तियाने लोकुने जैलनी हावा पन खावान वार्वावियो अन्दाजी चौ वरस थाई यहा टाकी आपने पाड़ी नगरपालेकाने अन्दाजी बड़ी ब्यावरस थाई यह बनी ने तैयार छे परन्तु अत्यार हवे एक जगड़ो एक च्छे कि फिले अजनसी आम केई जैलनी हमें टाकी अंदाजी देखों रूप्याना खर्चे नवी बनावी आपी जैस्वा खर्चे तो ये केस सरकार स्री आ करेल होतो ते सरकार स्री परत खेचे अन्दा माटे तेवो ए अत्यार हवे नगरपालेकाने जे पंदर सु मीटर जी वी लंबाई नी पाइपलाइन नाकवान वी काटू काम जे 15-20 लाकों त्यानों काम बाकी जे एक काम अत्रे अटके रूँ जे अत्यार परिश्थिती ये वी चे गई अत्यार बनी गई ली चे पर वपरास मान थी इटले पस्चि वीबाग मा लोपने पाणी नों प्रेसर जे पूर्त प्रमान मरू जुए ती मरतू ना थी अहमदाबाद के साथ नंबर के सगुन अपाटमेंट दो में वड़ना के निवासी आरोपी प्यूस व्यास अंदाजित साल 2011-12 से दिव सर्किट हाउस में एना एके एसपी अधिकारी के तौर पर रूम बुक करवाने के लिए दिव आते जाते रहते थे गत फरवरी मास में भी दिव समाहर्ता हिमन कुमार के मोबाईल फोन पर इमेल आया था और समाहर्ता के पिए ने दिव सर्किट हाउस में दो रूम बुक करवाये थे तो इस मामले में दिव सीवी आई ने संका के आतार पर दिव समाहर्ता को बात करते उन्होंने दिव पुलिस को जाच के में पता चला था आरोपी प्यूस व्यास अहमदाबाद के निवासी और हाल वीमा कंपनी में कारेरत होने की जानकारी बाहर आई थी उसके बाद डिव जिल्ला मामलतदार सीदी वाजाद्वारा पुलिस में प्यूस व्यास पर सिकैत दर्ज की गई थी जिसको लेकर रहा है तो कई किसानों के व्रूख्ष और जमीन जाते बुमिहीन बने ऐसी शक्यता को लेके बुलेट्रेन प्रॉजेक्ट की विरूद मामले किसानों को सपर्षते प्रष्णों सहीत की चर्चा के लिए बसाट जिले के गुंडला में किसान संके कार्या लाईर गुजरात क किसान संग के प्रमुख की अध्यक्षता में एक विश्य स्प्रेठा का आयोजन किया गया था जिसमें अनेक प्रश्णों के बारे में चर्चा की गई थी कार्यक्रम में बलसाड पाड़ी उमर गाउं सहीद आसपास के गाउं के किसान बड़ी संख्या में उपसित रहे थे अमनेव लागे चे के आजादी पछी भारत देशनों खेडूत सव्थी विकट परिस्थिती मां थी गुजरी रहो शे आदेशनों खेडूत एपजी सागब्राजी पकाउतो होई कपास पकाउतो होई शेडी पकाउतो होई कि अन्या कोई पन खेत उत्बादन करतो होई आ देशनों खेडूत दुख्यी छे दुख्य एटला माटे छे के एजये खर्च करेशे इंपूट कास्ट खुब वधी गई छे खातर ना भाववदिया छे पानी ना भाववदिया छे दवाव ना भावदिया छे एजये उत्पादन करेशे ए मालना ए यहने रूप्या आपगात करवानों समय आवे छे तमने जानीने दुख थशे आ दर रोज आ देशना 35 खेडुतों आपगात करे छे गुजरात अत्यार सुधिये मां थी बाकात हतु पन अत्यारे गुजरात ना खेडुतों नी परिस्थिती पन विकट बनी गई छे एक अपास पकाउतों होई के शेडी पकाउतों है शेडी पकाउता खेडुतने गुजरात मा जयांसुधी लागे वड़केशे त्यांसुधी आवर्षे तने बार सो थी लईने बार सो रुपया एक तने ओछा मड़ा छे और त्यारे जे खान नी परिस्थिती छे एक खान नी परिस्थिती किमत नी प करोड रुपिया नो वारत देश नी जे खानगी सुगर फेक्ट्रियों छे एनी 22 करोड रुपिया नो गया वर्स नो शेडी नो भुगतान खेडुदोंने करवानों बाकी छे एमाथी 7000 करोड रुपिया आपवानी वाद करे छे गुजरात मा एनो 51 रुपियों आववानों नती कारण एटला माटे गुजरात नी सुगर फेक्ट्रियों ए एफार पी करता वधारे किमत गुजरात ना खेडुदोंने चुकवी छे आजे 7000 करोड रुपिया नी सबसीडी छे ए एफार पी सुधी नती पहुची शकी जे सुगर फेक्ट्रियों एने आपवानी वाद चे कुल्ले 22,000 करोड रुपिया नी जरूर छे एटले बीजाग 15,000 करोड रुपिया कौन चुकवी छे ए प्रस्ना शे पाड़ी तेसिल के उमर साड़ी देसाइवार की तीन संदानों की माँ एक माह से घूम हो उनके पती ने पाड़ी पुलिस थाने में शिकायद दिश कर वाए पाड़ी तेसिल के उमर साड़ी देसाइवार में आये ग्राम पंचायत के मकान के पास रहती प्रणीता गर्थ 10 मई को गर से वापी घर काम करने के लिए निकली थी उसके बाद आज जी दिन तलक गर पे नहीं आते उनके पती ने च्छान बिन की लेकिन कुछ पता नहीं च पत्नी और बच्चों की देखबाल कर सके इसलिए माची मारी की नौकरी पे गए थे और उनकी पत्नी काम पे जाने के बाद वापस नहीं आते तीनों बच्चों के सीर से मा का साया उठ गया है सूनील भाई ने अरजुन नामक व्यक्ती के खिलाग पाड़ी पुलीस ठाने में शिकायत दर्ज करवाई है और यही व्यक्ति उनकी पत्नी को लेके गया होने की चांकारी दी है पाड़ी पुलीस ने इस बारे में शिकायत दर्ज कर आगे की जाच शूर की है पाड़ी उमर साड़ी माचिवाड में श्री लक्षमी नारायन मंदीर में गत सुलह मै की रोज प्रारम हुए अधिक कुश्रतम मा में महिला उद्वारा कथा बजन का आयोजन किया गया था मंदीर में बड़ी संख्या में महिला इकत्रिक हुई थी और बजनों के सुर्शेले थे बजनों से पूरा महौल गुंजुठा था अमारा गाम उम्मरसादी माचिवार माँ ज्या प्री सोल में ते जे पूरुशतम मा स्वर्ट थे त्यार थी अमारे घाम नीबत्ते महिला उद्वेन्जुठा था सवरे नटीकिनारे श्नान करवा मटे जाए यांसी उलीन बनावे माठात काठा गुर्णों कुल्जन करे कथा वार्ता करे अने भद्दा गरे पाथ्षा आवे गरे आवे ने एकतान करे अने पच्छी मन्वीर मा लक्ष्मिनाय भगवन अमारु मन्दी छे यां आगर भाग पाडी दिरूबाई नायक हौल में संसुर्ट महाविद्याले और काम देनू गउशाले का स्री डाहियाबाई सास्त्री के अधिक्स्ता में और महंत बादवाज गिरिक के निक्ष्रा में गुरुवार के दिन सुभा साड़े साथ से बारा बजे तक 18,000 स्लोग का प्रारम किया गया था बाद में दो पेर को पाड़िकृष्ण भगवान की पोथियात्रा नासिक डोलनगारा के साथ निकाल कर कथास्तान पर पहुँझी थी श्रीमत भगवत सब्ता ग्ञान यगने के साथ कथाकर पाड़ी के बावेश जोसिक के सानिध्या में प्रारम किया गया था जो साथ दिनों में विबिन प्रसंग आयोजित होगी और आट एवं नौ जुन की रात को डायरे का आयोजिन किया गया था पोथियात्रा में वलसाड के विदायक बरत बाई पटेल, राजेस बाई राणा, कांती बाई पटेल, पालिका प्रमोग फालगोनी बेन भट, संतस्कूल के रुशीकुमार, आदिभाविक भक्त हाजर रहे थे साथे पित्रो नी पूजा, स्रीमत भागवत ना अड़ार रजा शलोपनों पारायन सरुथाई चुकूँछे, भागवत जी एकल यहूँ सास्त्र छे, के जी गरजिना करें कहा चे, केहुन तमने मुक्ती आपूछू, अने एमाय अधिक पुर्षो तम्मास, अक्षय पुन प्लाप्त करवा माटे, आ अना थे आनेरो अवसर कोई होतो न थी, देव ने दानुवनुँजे समवाच चे, एतो चे, पण आ जगतने जे काई, अर्शुष्टी ने जे काई मलुचे, एक क्रिष्ण माय चे, अने जे काई मले चे, एपन क्रिष्ण माय चे, तो आपने पार्णी नगर जनों के लिए नई पिने की टंकी बनने के बाद भी क्रिष्णा एजेंसी के कारण विवादों में गिरी है, तो जल्द कार्यवाही की जाए एसीटी है लोकमा, दियर समाहता को एनाईय अधिकारी की पहचान बता के इमेल करनार आरोपी पुलिस गिरफ्ट में बलसार में बुलेट ट्रेन और जमिन संपदन विरोध सहीद के मुद्दे उग्रान दुलन करने के मूड में किसान संग तो यह थे अब तक के दमने इसके समाचा, नहीं समाचा, नहीं गर्ताओं के साथ फिर बलेंगे, नमस्कार